नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS Mahisaini, MKS Mahisaini. दोस्तों आज हम बात करेंगे फिजियोलॉजी के थर्ड चैप्टर की। फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर मैं पहले अपलोड कर चुका हूं, हम सिलेबस वाइज बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है थर्ड चैप्टर दोष। तो इस चैप्टर में हम स्टडी करेंगे दोष व्युत्पत्ति, दोष की निरुक्ति, दोष संख्या, ऋतु और दोष आदि में संबंध। दोष की संख्या कितनी है, ऋतु और दोष में क्या संबंध है, ठीक है, इस बारे में हम बात करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे इस चैप्टर से, कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है, कौन सा कोटेशन आपको याद रखना है, कौन से आपको डीपली स्टडी करनी है, और आपको इस जो आपको मैं स्टडी कराऊंगा उसकी पीडीएफ आपको उपलब्ध कराऊंगा, आपको उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो वीडियो पूरा देखना, क्योंकि पीडीएफ तो आप डाउनलोड कर लोगे, लेकिन जब तक आप पीडीएफ को समझ नहीं पाओगे, याद करने का तरीका नहीं समझोगे, तब तक आपके लिए पीडीएफ बेकार है। क्योंकि मैं बुक की पीडीएफ रेफर करता हूँ। यह बुक राजस्थान आयुर्वेद यूनिवर्सिटी के professor doctor Dinesh Chand Sharma and doctor Rajesh Bhardwaj sir के द्वारा लिखित गई बुक है। बहुत अच्छी बुक है फिजियोलॉजी की, तो आप देख सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोष अध्याय तीन, दोष है जनरल डिस्क्रिप्शन ऑफ त्रिदोष, तीनों दोष का सामान्य वर्णन। दोष की व्युत्पत्ति। अब आपको पता है कि आयुर्वेद में दोष कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी अपन कहीं भी ट्रीटमेंट करते हैं या फिर कहीं भी स्टडी करते हैं आयुर्वेदा में दोष का महत्व, तो हर जगह दोषों का महत्व आ जाता है। तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आने वाले चैप्टर बाद पित्त कफ अलग अलग दोषों के बारे में डिटेल में बताएंगे हम। तो इस चैप्टर में हम क्या है कि बेसिक जो दोष का बेसिक है वो हम स्टडी करेंगे, और बेसिक जब तक आपने समझा नहीं तब तक आप वात पित्त कफ समझ नहीं पाओगे। इसलिए स्टार्ट करते हैं दोष व्युत्पत्ति। आपको ये दिख रहा है दोष बराबर पूर्ण दोष से भावे करने वाला गच बात भाव प्रकाश ने दोष शब्द की व्युत्पत्ति में कहा है। ये आपको कोई जरूरत नहीं है याद करने की, ओनली ये याद रखना है ऊपर वाला बस, ठीक है। फिर नीचे वाला हिंदी में याद रखो, वात पित्त कफ जब विकृत होते हैं तो अन्य धातुएं उपधातुएं मलों को दूषित करते हैं, इसलिए इनको दोष कहा जाता है। क्वेश्चन दो तरीके से बनता है, देखो वात पित्त कफ को दोष क्यों कहते हैं और दोष व्युत्पत्ति में आप इसको लिखना है और इसको लिखना है। ओके, अब आता है दोष की निरुक्ति। हम एक एक लाइन को क्लियर करते चलते हैं। दोष शब्द की निरुक्ति, निरुक्ति ऑफ दोष। वात पित्त कफ ये तीनों धातुओं तथा संपूर्ण मल पदार्थों को दूषित कर देते हैं। इसी से वात आदिक मतलब वात पित्त कफ तीनों दोष कहलाते हैं। वात पित्त कफ है ना जो दोष हैं, शारीरिक दोष, दोष भी दो प्रकार के होते हैं, शारीरिक दोष और मानसिक दोष। तो शारीरिक दोष होते हैं तीन, वात पित्त कफ, ये तीनों धातुओं तथा संपूर्ण मल, ये तीनों धातु, धातु कितनी है? सात, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र और संपूर्ण मल स्वेद पुरीष मूत्र को दूषित कर देते हैं। इसी से वातादिक दोष तीनों दोष कहलाते हैं, क्योंकि यही दूषित करते हैं तभी वो दूषित होते हैं, तभी वो रोग उत्पन्न करते हैं। पहले दोषों में विकृति उत्पन्न होगी, इसलिए इनको दोष कहते हैं। जो स्वतंत्रता पूर्वक स्वयं दुष्ट हो, मतलब किसी अन्य की भागीदारी नहीं हो, खुद ही दूषित हो जाता हो और रोग को उत्पन्न करे तथा प्रकृति का निर्माण करे, वह दोष है। प्रकृति निर्माण में जब अपन Ashtanga Hridaya का फर्स्ट चैप्टर देखा था, उसमें एक कोटेशन आया था, और अपन फिजियोलॉजी में प्रकृति फॉर्मेशन पढ़ेंगे तो वात पित्त कफ सात प्रकार की प्रकृति निर्मित करता है, वातज पित्तज कफज और द्वंद्वज और फिर सन्निपातज। तो प्रकृति निर्माण करता है कि किसी व्यक्ति की वातज प्रकृति है, किसी की कफज प्रकृति है, किसी की पित्तज प्रकृति है। तो दोष उसी को बोलते हैं जो स्वयं स्वतंत्र पूर्वक स्वयं दुष्ट हो, मतलब जो बिना किसी दूसरे कारण ऑटोमेटिक खुद ही दूषित हो जाता हो, रोग उत्पन्न करता हो और प्रकृति निर्माण करे, वह दोष है। वात पित्त कफ स्वयं में अपने से दूषित होते हैं, वे किसी की अपेक्षा नहीं करते। जबकि रक्त दुष्ट वात आदि, वात मतलब वात आदि जहां आता है तो वात पित्त कफ से आप संबंध लीजिए, वात आदि के संसर्ग संपर्क से ही दूषित होता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि आचार्य जो सुश्रुत थे उन्होंने रक्त को भी दोष माना, लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया है कि रक्त है ना जो स्वयं दूषित नहीं होता, और दोष की क्वालिटी क्या है, वो स्वयं दूषित होता है, किसी और की आवश्यकता नहीं होती उसे, और स्वतंत्र रूप से वह दूषित नहीं होता। रक्त को सुश्रुत ने चौथा दोष माना है। रक्त यदि दोष होता तो उसे प्रकृति का आरंभ निर्माण करने वाला भी होना चाहिए, तो रक्तज प्रकृति भी होनी चाहिए, लेकिन नहीं है। वातज पित्तज और कफज प्रकृति, तीन तरह की प्रकृति होती है, तो इसलिए परंतु वह प्रकृति का आरंभ नहीं होता। अतः वात पित्त कफ ये तीनों ही शारीरिक दोष है। इसमें वर्णन दिया गया है कि रक्त को चौथा दोष क्यों नहीं माना गया, क्योंकि प्रकृति का निर्माणक नहीं है, वो स्वयं दूषित नहीं होता है। दो मेन फैक्टर हैं दोष होने के लिए, कि दोष होने के लिए दो मेन फैक्टर है, एक तो स्वयं दूषित होना चाहिए और दूसरा प्रकृति का निर्माण करने वाला होना चाहिए। तो रक्त ना तो प्रकृति का निर्माण करता है ना स्वयं दूषित होता है। वात पित्त कफ जब दूषित होते हैं ना तब रक्त दूषित होता है, उनके संसर्ग में आने पर, उनके संपर्क में आने पर रक्त दूषित होता है, इसलिए रक्त को चौथा दोष नहीं माना गया। इसलिए आचार्य सुश्रुत, और आचार्य सुश्रुत ने रक्त को इसलिए भी माना है क्योंकि वो सर्जरी से बिलोंग करते हैं और सर्जरी में रक्त प्रधान है, सर्जरी में हमेशा रक्त की प्रधानता रहती है, सर्जरी में रक्त की प्रधानता होने के कारण उनको रक्त को चतुर्दोष इसलिए माना उन्होंने। लेकिन एक्चुअली तीन दोष ही हैं, वात पित्त कफ। आगे बढ़ते हैं, I hope आपको समझ में आया हो।
वायु पित्तम कफो दोषा कोई जरूरत नहीं है, हो जाए तो यार अच्छी बात है, नहीं तो कोई जरूरत नहीं। वात पित्त कफ शरीर को दूषित करने के कारण दोष कहे जाते हैं, शरीर को धारण करने के कारण धातु और शरीर को मल करने के कारण मल कहे जाते हैं, मलिन करने के कारण। अब देखो वात पित्त कफ शरीर को दूषित कर रहे हैं तो दोष, शरीर को धारण करने के कारण धातु। अब ये धातु कब कहलाते हैं? जब ये सम्यक अवस्था में होते हैं, साम्य अवस्था में होते हैं, साम्य अवस्था में होता है तो शरीर को धारण करते हैं, क्योंकि वात पित्त कफ शरीर के तीन उपस्तंभ है, नहीं उपस्तंभ नहीं स्तंभ है। उपस्तंभ तो आहार निद्रा ब्रह्मचर्य है, शरीर को धारण करने की धातु, क्योंकि शरीर को धारण करते हैं। वात पित्त कफ शरीर के स्तंभ है तीन, तो शरीर को कारण धातु कहलाते हैं। और शरीर को मलिन करने, क्योंकि रोगग्रस्त कर देते हैं दोषों, इसके लिए मल भी कहते हैं। तो दोषों को क्या बोलते हैं? दोष भी कहें, धातु भी है, मल भी है। दोषों का ही नाम मल है, दोषों का नाम धातु है, दोषों का नाम मल है। इसका मतलब ये है दोष धातु मल मूलम ही शरीरम, दोष धातु मूलम मूलम सदा देश। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक कोई सा भी आप इनमें से याद रखो, सुश्रुत सुश्रुत संहिता सूत्र स्थान, अष्टांग हृदय सूत्र स्थान, तो आपको जो अच्छा लगे वो याद रखो। वातादि तीनों दोष सात धातु, रस रक्त मांस में अस्थि मज्जा शुक्र तथा स्वेद मूत्र मल देह शरीर के सर्वदा मूल कहे जाते हैं। शरीर के मूल क्या है? क्वेश्चन आएगा दो नंबर में या तीन नंबर में कि शरीर के मूल क्या है, तो शरीर के दोष धातु मल मूलम ही शरीरम। ये आपको एक कोटेशन लिखना है। सुश्रुत सूत्र स्थान पंद्रहवा चैप्टर और तीसरा कोटेशन। तो आपको ये लिखने के बाद में ये लाइन लिखनी है। तीन दोष सात धातु पुरुष मूत्र मल देह का धारण करते हैं। मधुर आदि रसों के पत्ते सेवन से ये दोष धातु मल अविकृत सम रहते हैं। तो जिस व्यक्ति में, जिस पर्सन में, जिस पुरुष में, मतलब तीनों दोष वात पित्त कफ, सातों धातु रस रक्त मांस में अस्थि मज्जा शुक्र और पुरुष मूत्र मल ये देह का धारण करते हैं। जो मधुर आदि रस, मधुर रस कितने हैं? छह। मधुर अम्ल लवण कटु तिक्त कसाय रसों के पत्ते सेवन से, मतलब जो दिनचर्या बताई है, जो ऋतुचर्या बताई है, किस ऋतु में किस किसा कैसा आहार करना चाहिए, उसके पत्ते सेवन से ये दोष धातु मल अविकृत, मतलब विकृत नहीं होते, सम रहते हैं, मतलब रोगी नहीं होते, निरोगी रहते हैं, स्वस्थ पुरुष रहते हैं। आगे स्टडी करते हैं। संपूर्ण शरीर में विचरण करने वाले वात पित्त कफ शरीर के किसी अवयव विशेष में कुपित होने पर अशुभ तथा सम अकुपित होने पर शुभ होते हैं। संपूर्ण शरीर में विचरण करने वाले वात पित्त कफ शरीर के किसी विशेष अवयव में कुपित होने पर अशुभ, मतलब अगर कुपित हो गया, मतलब सही आहार विहार नहीं किया, आप रात में जग रहे हो, कुछ अच्छा नहीं खाया, संतुलित भोजन नहीं किया आपने, तो कुपित होने से अशुभ तथा और अकुपित होने पर शुभ होते हैं। अगर अच्छा आहार विहार कर रहे हो तो अच्छे, मतलब अच्छे गुण होंगे, पौष्टिक होंगे, ओज बढ़ेगा, आपके कांति आएगी शरीर में, निरोगी रहोगे। अगर आपने कुछ नियमों का पालन नहीं किया तो अशुभ, मतलब अशुभ यानी रोग पैदा होंगे।
वात पित्त श्लेष्मा ये तीनों शरीर की उत्पत्ति निर्माण में कारण है। इन्हीं ऐप को सम तथा नीचे मध्य ऊपर यथाक्रम में वात पित्त कफ शरीर को धारण किया जाता है। अब ये बता रहा कि इस लाइन में कि जो पित्त है, पित्त क्या करता है? पाचन। तो अमाशय है, तो अमाशय क्या शरीर बॉडी के शरीर में क्या है? बीच में। और वात क्या है? वात रहेगी नीचे और कफ रहेगी ऊपर। तो इस तरीके से स्थान बताया गया कि तीनों को धारण करते हैं। तो वात रहेगा हमेशा नाभि के नीचे, पित्त अमाशय में, हृदय और नाभि के मध्य में। हृदय पित्त आएगा हृदय और नाभि के मध्य में, और हृदय से ऊपर वाले स्थान में बॉडी के में कफ का स्थान बताया गया है। अब देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोष संख्या। ये हमेशा क्वेश्चन आता है कि दोषों की संख्या लिखिए, और अपने सीनियर भी जो भी आयुर्वेद से समझते हैं वो अपन से पूछते हैं कि अपन बोलते हैं सर, अपन से पूछते हैं कि क्या पढ़ा बेटा, तो बोलते हैं सर हमने दोष पढ़ा। तो वो यही बोलते हैं कि दो कितने दोष होते हैं, अपन ये बोल देते हैं कि दोष तीन होते हैं, वात पित्त कफ। ये आंसर गलत है। दोष संख्या होती है दो, शारीरिक दोष और मानस दोष। फिर आता है मान शारीरिक दोष में तीन होते हैं, वात पित्त कफ, और मानस दोष में होते हैं रज और तम। ये एक्चुअली आंसर बिल्कुल सही है। तो दोष संख्या होती है दो, शारीरिक दोष मानस दोष। शारीरिक दोष में आते हैं तीन, वात पित्त कफ, और मानस दोष में आता है रज और तम। आचार्य सुश्रुत ने रक्त को चौथा दोष माना है, लेकिन पूरे आयुर्वेद जगत ने रक्त को चौथा दोष नहीं माना है। लेकिन आचार्य सुश्रुत ने आगे जाके बाद में जब इनका आगे व्याख्यान आता है आगे सुश्रुत संहिता में, तो उन्होंने भी तीन दोष पर ही मतलब सहमति जताई थी। दोषों को आधुनिक शास्त्र के अनुसार इस तरीके से बांट सकते हैं। वात दोष को रेगुलेटिंग एंड गवर्नरिंग सिस्टम, पित्त दोष को मेटाबॉलिक तथा थर्मोजेनिक। अब मेटाबॉलिक क्या है कि पाचन करता है, और थर्मोजेनिक ऊष्माजन, क्योंकि पित्त ऊष्मा उत्पन्न करता है। और कफ दोष को anabolic system and body fluid, जितना भी बॉडी लिक्विड है शरीर में, बॉडी फ्लूइड है, चिकनाहट है, और इसके अंतर्गत मतलब ये रिलेटेड करने की कोशिश की गई है। अब ये है ना ऋतु दोष, रसगुण आदि में संबंध। अगर आपने ये समझ लिया ना तो आप अच्छे चिकित्सक, अच्छे वैद्य और अच्छे रोग निवारक बन सकते हो, क्योंकि जो भी रोग होते हैं ना इस सिद्धांत पे होते हैं और उस सिद्धांत से ही इनका इलाज होता है। क्योंकि इस सिद्धांत में जब गड़बड़ी पैदा होती है, जब असंतुलन पैदा होता है तो रोग उत्पन्न होते हैं। ओके, ऋतुओं के अनुसार दोषों के संचय, प्रकोप, प्रशम का वर्णन अन्यत्र कर दिया गया है। अब ये मैं आगे बताऊंगा, आगे लास्ट लास्ट में एक पीडीएफ मैंने ऐड की है, तो वीडियो को पूरा देखना। ऋतुओं के अनुसार रसों की उत्पत्ति, आदान काल ऋतुएं और विसर्ग काल ऋतुएं। शिशिर वसंत, आदान काल में तीन ऋतु आती हैं, शिशिर वसंत ग्रीष्म। मैंने इसको याद करने की ट्रिक्स बताई। अष्टांग हृदय का मेरा फर्स्ट चैप्टर आपने देखा होगा, मैंने लिंक भेजा होगा सबको। शिव जी वसे, सी से शिशिर, वैसे वसंत, जी से ग्रीष्म, वैसे वर्षा, से शरद और ऐसे हेमंत। तो पहले क्या आता है? आधान, तो ऊपर क्या है? शिवजी, नीचे क्या है? विसर्ग, तो वसे, तो वर्षा, शरद, हेमंत, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म। मतलब आधान काल पहले पहले क्या आएगा? जब भी कोई वर्णमाला स्टार्ट करते हैं तो आ आता है, तो आ में पहले क्या आता है? शिवजी वसे, अपनी ट्रिक्स है। तो शिशिर, वसंत, ग्रीष्म आती हैं आदान काल में और विसर्ग काल में आती हैं वर्षा, शरद, हेमंत। अब इनकी जो उत्पन्न रसों की उत्पत्ति, कौन से रस की उत्पत्ति होती है? तिक्त रस, कसाय रस, कटु रस, अम्ल रस, लवण रस, मधुर रस। ये आपको याद करने की कोशिश करनी पड़ेगी। जब मैं आपको अलग से इसका एक वीडियो बनाऊंगा बोर्ड पे, तब आपको ऋतुओं में कैसे याद करते हैं ट्रिक्स बताऊंगा आपको, ठीक है। आगे लास्ट पीडीएफ में भी आपको बता सम, सम, समझा दूंगा मैं, आगे पीडीएफ आ रही है उसमें अच्छी तरीके से। महाभूत महाभूतों के अनुसार रसों की उत्पत्ति, कि कौन से रस की कौन से महाभूत से उत्पत्ति हुई है। तो मधुर, आपको पता है मधुर भारी है क्योंकि शरीर में गुरुता लाता है, तो पृथ्वी महाभूत, पृथ्वी महाभूत का लक्षण है गुरुता। और अब जल महाभूत, दोनों ना, जल और पृथ्वी दोनों भारी हैं, इसलिए मधुर रस। अम्ल, अम्ल क्या खट्टा और उष्ण गर्म होता है, तो अग्नि महाभूत ऑटोमेटिक आ गया, और पृथ्वी क्योंकि भारी है। लवण, लवण में भी अग्नि आएगी, लवण में जल, कटु में, अब कटु तिक्त कसाई ये तीनों है ना, लास्ट में वायु तो है ही, कटु में अग्नि है, फिर तिक्त में आकाश है और कसाई में पृथ्वी है। आपको अब ये लाइन ये आपको याद करनी पड़ेगी क्योंकि इसी के आधार पर आप चिकित्सा कर पाओगे। अब जैसे कि कटु रस है, आपको पता है कि कौन से महाभूत, इसमें कौन से महाभूत है कि वायु और अग्नि। आपको पता है कि कटु रस का सेवन करने से वायु महाभूत और अग्नि शरीर में दाहकता बढ़ेगी और शरीर में रुक्षता, वायु के गुण क्या है? तत्र रुक्षो लघु शीतो खर है। तो इस तरीके से देखो कोरिलेट करना पड़ेगा सब चीज़ों को, अष्टांग हृदय को, एनाटॉमी को, फिजियोलॉजी को, सब मिक्स करके आप अच्छे चिकित्सक बन पाओगे। तो तिक्त रस का सेवन करोगे तो आपको पता लगता है कि वायु बढ़ेगी और शरीर में थोड़ा हल्कापन आएगा। कसाय रस का सेवन करोगे तो शरीर में रुक्षता आएगी और भारीपन आएगा। कसाय रस के सेवन से रुक्षता आएगी और भारीपन आएगा। मधुर रस के सेवन से भारीपन और क्लेद बढ़ेगा, ठीक है। जैसे अब यहीं से आपको मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ, मधुर रस सेवन से कफ क्यों बढ़ता है? क्योंकि कफ होता है गीला, इसके गुण क्या है? स्निग्ध, तो पृथ्वी भारी है और जल स्निग्ध है मतलब भारी है, गीला है। अम्ल क्या है? अम्ल से भी कफ का वृद्धि होती है। पृथ्वी है, अग्नि, क्योंकि पृथ्वी इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और लवण, जल और अग्नि, जल है तो इसलिए कफ बढ़ रहा है। तो मधुर अम्ल लवण रस से कफ बढ़ रहा है और कटु तिक्त कसाय से कफ घट रहा है। कफ क्यों घट रहा है? क्योंकि वायु, कफ के विपरीत वायु है, तो इस वजह से ये इन रसों के सेवन से कफ घट रहा है। तो मतलब लॉजिक है, आपको रटने की जरूरत ही नहीं है सब कुछ। तो आपको ये पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद होना चाहिए सौ परसेंट। ऋतुओं के स्वभाव के अनुसार उस उस ऋतु में उस उस महाभूत की अधिकता होने से उस ऋतु में उस महाभूत की उत्पन्न रस से उत्पत्ति होती है। अब अहोरात्र व ऋतु एवं पाचन काल में दोष, जैसे ये देखो ये व्यक्ति है, ठीक है, ये सिर हो गया, ये मध्य भाग हो गया, नीचे। तो अपन का वात का क्या है कि नाभि के नीचे रहता है, ये नाभि है, तो इसके नीचे क्या है? वात, पित्त और ऊपर ऊपर कफ। अब देखो अपन याद करते हैं कि पित्त मध्य में आता है, तो पित्त दोष यहाँ पे है। देखो दिन के मध्य, रात्रि के मध्य, युवा अवस्था मतलब मध्यावस्था। वात दोष क्या आता है? लास्ट लास्ट में आता है, देखो नीचे आता है, दिन के अंत में, रात्रि के अंत में और वृद्धावस्था में। कफ दोष, कफ दोष ऊपर ही ऊपर आता है, तो प्रातःकाल, रात्रि के प्रथम वार में, दोष में बाल्यावस्था में। अब ये है ऋतु, कौन सी ऋतु में संचय होता है, कौन सी ऋतु में प्रकोप होता है, कौन सी ऋतु में समन होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी के अनुसार अपनी दिनचर्या का जो आहार भोजन है डिसाइड होता है ऋतु के अनुसार। अब और पाचन काल, इसकी एक पीडीएफ है लास्ट में, मैं इसको लास्ट में बताऊंगा वीडियो के। तो ऋतु कैसे, कौन सा, कौन सी ऋतु में कौन सा संचय होता है। और पाचन काल आहार के जीर्ण होने पर, क्योंकि लास्ट लास्ट में पित्त दोष आहार के मध्यावस्था में, कफ दोष आहार ग्रहण करने के पश्चात, क्योंकि आहार ग्रहण करने के तुरंत बाद जस्ट मतलब पहले, फिर ये आहार के जीर्ण मतलब पच जाए। वात दोष क्या हो जाए, ये लास्ट लास्ट का है, ये मध्य मध्य का है, ये शुरुआत शुरुआत का है। कोई भी काम होगा उसके शुरुआत में कफ दोष की वृद्धि होगी, हमेशा पित्त दोष मध्यावस्था में रहेगा और वात दोष लास्ट में रहेगा। समझ में आया? क्योंकि बॉडी के हिसाब से डिसाइड करो कि पित्त मध्य में रहता है तो हर चीज, तो पित्त का प्रकोप हमेशा मध्यावस्था में रहेगा कि दिन के मध्य, रात्रि के मध्य, मध्यावस्था, आहार के पाचन के मध्य में अवस्था। अब वात दोष लास्ट में रहता है तो दिन के अंत में, रात्रि के अंत में, वृद्धावस्था में, आहार के जीर्ण होने मतलब आहार के पचने पर। और कफ दोष शुरुआत में रहता है तो प्रथम काल रात्रि के प्रथम पैर में बाल्यावस्था। और ये है ना ऋतु वाला मैं लास्ट की पीडीएफ में आपको मैं बताऊंगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। मधुर आदि रसों के गुणक्रम, जो छह रस हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, ये आपको याद होने चाहिए। मधुर रस युक्त द्रव धातुओं की वृद्धि करने वाले, आयुष, वल, वर्ण आदि कार्य व स्निग्ध, शीत व गुरु वाला होता। अब आपको पता है कि कफ की वृद्धि होती है मधुर रस से, तो कफ के गुण लिखो यहाँ पे, स्निग्ध, शीत और गुरु गुण। मतलब जब याद नहीं हो तो ऐसे करना है आपको, लेकिन आपको याद होना चाहिए। ये चरक सूत्र स्थान है, जब आगे नेक्स्ट ईयर में आप स्टडी करोगे तब आपको मिल जाएंगे, और अष्टांग हृदय में भी ये कोटेशन मिल जाएंगे। मेरे भी याद नहीं है तो आपको मैं इसका पूरा बोल के बताऊं, इसलिए मैं आपको हिंदी बता रहा हूँ। अष्टांग हृदय की पीडीएफ में आपको ये मिल जाएंगे, लेकिन आपको ये हिंदी तो याद होनी चाहिए कि कौन से रस की कौन सी प्रकृति है, मतलब क्यों इसको कौन से रस के सेवन से कौन सा रस, कौन से महाभूत, ये सब कोरिलेट है, लिंक है। और इस लिंक को आपने मतलब डिकोडेड कर लिया, समझ लिया ना, समझ लो आपका आयुर्वेद में जो मतलब जो पकड़ है ना बहुत मजबूत हो जाएगी। रसों द्वारा दोषों का शमन, अब मैं इसको बताता हूँ। रसों द्वारा दोषों का शमन, वात दोष किसी के अंदर प्रकोपित हो रहा है तो आप कौन सी चिकित्सा दोगे? आप उसको बोलोगे कि भाई मधुर अम्ल लवण का सेवन करो, क्योंकि वात के विपरीत क्या है, कफ है, और कफ का मधुर अम्ल लवण से वृद्धि होती है। और कफ है, किसी के अंदर कफ वृद्धि है, मतलब आलस सा आ रहा है, पड़ा रहता है, मतलब भारीपन सा आ रहा है, उस कफ की वृद्धि है, तो उसको सामग्र रस कौन कौन से, कौन सा आहार वार की आप सजेस्ट, सजेस्ट करोगे? कसाय कटु तिक्त, मैंने आपको बताया था ना वहाँ पे कसाय कटु तिक्त, क्योंकि इसमें वायु महाभूत है, एक में वायु महाभूत के साथ आकाश है, एक में वायु महाभूत का अग्नि है, एक में वायु महाभूत का पृथ्वी है। तो मतलब कफ के विरुद्ध कौन से हैं? कसाय कटु तिक्त। वात के विरुद्ध कौन सा है? मधुर अम्ल लवण। अब इसका उल्टा भी देख लो कि मधुर अम्ल लवण से कफ बढ़ता है, कसाय कटु तिक्त से वात बढ़ता है, और कसाय मधुर तिक्त, ये इसको मैं आपको कंफ्यूज करता है बीच वाला पित्त। तो इसको आपको याद रखना है कि शुरुआत का मधुर और लास्ट के दो तिक्त और कसाय, मतलब शुरुआत का मधुर, लास्ट के दो तिक्त और कसाय, वो पित्त को सामक करते हैं। ओके, आपको मैं इसको लिख के बताता हूँ, दो मिनट वेट करना। आप देखिए कि मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त और कषाय, शुरुआत के तीन वात को शामक करते हैं। लास्ट के तीन कफ को शामित करते हैं। ओके, अब ये बचे मतलब जो कसाय मधुर तिक्त, तो मधुर और कसाय तिक्त, तो ये तीन वाले ना, इसको थोड़ा उल्टा याद रखना कि ये पित्त को बढ़ाते हैं, बीच वाले तीन। अरे पित्त को बढ़ाएंगे तो जाहिर सी है कि बचे कौन से, मधुर और कसाय तिक्त, जो पित्त का समन करेंगे। ये ट्रिक्स हैं, आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। ओके, अब देखो मधुर अम्ल लवण रस कफ को, कटु अम्ल लवण रस पित्त को और कटु तिक्त कसाय रस वात को प्रकोपित करते हैं। अब इस लाइन को ऐसे याद रखोगे ना तो नहीं रहोगी, आपको ऐसे सारणी बना के याद करनी होगी। जिस ऋतु में जिस दोष का प्रकोप हो उस ऋतु में उस दोष का समन करने वाले द्रव्यों रसों का प्रयोग करना चाहिए। जिस ऋतु में जिस दोष का प्रकोप हो, मैंने ऋतुओं के बारे में अभी नहीं बताया ना, तो ऋतुओं का एक या तो अलग से वीडियो बनाऊंगा या इसी वीडियो के एंड में बताऊंगा आपको। अब मान लो अभी इस समय वसंत ऋतु चल रही है कि मतलब मार्च या अप्रैल में वसंत ऋतु का रहता है, तो वसंत ऋतु में कफ का प्रकोप होता है, तो कफ को समन करने वाले रसों का सेवन करना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु में मतलब जैसे कि शरद ऋतु में, जिस ऋतु में जिसका प्रकोप होता है ना, अब मैं सीधा सा बताया हूँ, वसंत ऋतु में कफ का प्रकोप होता है तो कफ को समन करने वाले हाथ, कफ को समन करने वाले क्या है कि वात पित्त कफ। जैसे आयुष मंत्रालय ने एडवाइजर जारी की है कि अदरक है, काढ़ा है, ये सब सेवन करने से, क्योंकि उसमें रुक्षता है, वात वात वाले हैं, सूखे द्रव्य हैं, इसलिए उनको सेवन करना चाहिए। जैसे वसंत ऋतु में कफ शामक कटु तिक्त कसाय रस का, शरद ऋतु में पित्त शामक कसाय तिक्त मधुर रस का, और वर्षा ऋतु में वात शामक। तो वर्षा ऋतु में देखो किसका शामक, वर्षा ऋतु में वात शामक कर रहा है, तो वर्षा ऋतु में वात का प्रकोप रहता है, तो मधुर अम्ल लवण रसों का सेवन करना चाहिए। वसंत में कफ का, शरद में पित्त का, वर्षा ऋतु में वात दोष का प्रकोप होता है। ये line very very important, last वाली मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, मतलब सार भाग है आयुर्वेद का अगर आप चिकित्सक बनना चाहते हो। और ये मेरे जो कॉन्सेप्ट है ना, मेरे मुंह जबान याद है आपको, इसके लिए मैं एक अलग से ही वीडियो बना दूंगा। जो सर्व रसोभ्याम बल कारणम एक रसोभ्याम दौर्बल्य कारणम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कोटेशन कि सभी रसों का सेवन करने से बल की उत्पत्ति होती है और एक रस के अभ्यास के सेवन से दौर्बल्य मतलब दुर्बल व्यक्ति होता है। अब इसमें क्या लिख रहा है, सभी रसों का समान रूप से सेवन करने से दोष आदि की साम्यता बनी रहती है। दोष धातु मलों की उत्पत्ति भी पंच महाभूतों से होते हैं, अतः रसों से पंच महाभूत की अधिकता व न्यूनता से दोष आदि की वृद्धि व क्षय होता है। एक रसयुक्त आहार का सेवन दुर्बलता उत्पन्न करने वाला होता है। तो सभी रसों का सेवन कीजिए कि सभी रस पंच महाभूतों से बने हुए हैं, पंच महाभूत से सभी द्रव्य बने तो रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र सब अच्छे तरीके से बनेंगे, शरीर स्वस्थ रहेगा। एक रस का ज़्यादा सेवन करोगे तो दौर्बल्य आएगा, रोग उत्पन्न होगा। मेरे पांच यूट्यूब चैनल हैं, आप इनको सब्सक्राइब कर सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। अब आते हैं ये दोषों का संचय, प्रकोप और समन चक्र।
इसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी भी समझा रहा हूँ। ये पीडीएफ मान लो जिसके याद हो गई ना, वो आयुर्वेद में पचास परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर कर चुका है। ओके, तो छह ऋतुएं हैं, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। तो छह ऋतुओं में आदान काल की तीन, शुरुआत की शिशिर, वसंत, ग्रीष्म और विसर्ग काल की वर्षा, शरद, हेमंत। ये इनके भारतीय माघ, फागुन, चैत, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादवा, आश्विन, कार्तिक, ये कौन सी ऋतु में कौन से भारतीय महीने आते हैं और इनका जो मॉडर्न टाइम है आपको जो डिसाइड करने में आसानी हो। तो 21 दिसंबर दे रखा है, Ashtanga Hridaya में 24 दिसंबर दे रखा है, तो मतलब एक या दो तीन दिन का अंतर है, वो ज़्यादा मायने नहीं रखता। तो 21 दिसंबर से 21 फरवरी, तो मतलब जनवरी फरवरी शुरुआत की बात है, अपन जनवरी फरवरी से स्टार्ट कर रहे हैं, यहाँ भी जन मतलब शिशिर। तो देखो सिस्टमेटिक तरीके से जनवरी फरवरी में शिशिर, वसंत में मार्च अप्रैल, ग्रीष्म क्या है मई जून में गर्मी पड़ती है इसलिए ग्रीष्म ऋतु। वर्षा क्या है जुलाई अगस्त। अब चार पाँच पाँच दिन पहले स्टार्ट होती है, पाँच दिन पहले खत्म होते हैं, उनको नेगलेक्ट करके बता रहा हूँ मैं आपको, ज़्यादा कंफ्यूज मत होना। शरद ऋतु सितंबर अक्टूबर और नवंबर दिसंबर में हेमंत। अब देखो शिशिर ऋतु में किसका संचय होता है? कफ। क्यों होता है कफ का? शिशिर ऋतु में होती है अग्नि तीव्र। हम घी चिकनी स्निग्ध आहार इतना भोजन सेवन कर लेते हैं क्योंकि मौसम भी ऐसा ही रहता है, तो उस वजह से कफ का संचय हो जाता है कि कफ संचय इस दो महीने तक अपन ऐसा आहार विहार सेवन करते हैं कि शरीर में कफ का संचय होने लगता है। फिर आती है वसंत, धीरे धीरे सूर्य की किरणें बढ़ती रहती हैं तो वह शरीर में संचित हुआ कफ बाहर निकलता है तो प्रकोपित हो जाता है। तो कौन सी ऋतु में हुआ है? वसंत में। अब ग्रीष्म में वह जो प्रकोपित हुआ कफ ऑटोमेटिक धीरे धीरे, क्योंकि गर्म गर्मी बढ़ गई शरीर में, वात की रुक्षता आ गई, तो कफ जो जो बढ़ा हुआ था वो शांत हो जाएगा, तो ग्रीष्म ऋतु में जाके शांत हो जाता है। ये तो हो गई सीक्वेंस वाइज क्रम कफ का वाला कि कौन सी ऋतु में संचय हुआ, कौन सी ऋतु में प्रकोप हुआ, कौन सी ऋतु में प्रशम हुआ। अब आती है ग्रीष्म ऋतु। ग्रीष्म ऋतु में आती है कि ग्रीष्म ऋतु में अग्नि भी बढ़ी हुई है, नहीं अग्नि नहीं, वो सूर्य की किरणें भी बढ़ी हुई हैं, रुक्षता चारों तरफ फैली है, लू चल रही है, और अपन आहार विहार भी ऐसा ही कर रहे हैं कि ठंडा खाना खा रहे हैं, फ्रिज का पानी पी रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, जितनी भी ठंडी ठंडी चीज़ें, क्योंकि वात का क्या है तथ्य रुक्षो लघु शीत, शीत वात का गुण है, तो शीत ठंडे आहार विहार भोजन करने से वात संचय होता है बॉडी में। कौन सी ऋतु में? ग्रीष्म ऋतु में। अब ये संचय हुआ वात ग्रीष्म ऋतु में, अगली वाली ऋतु अगले वाली कौन सी है? वर्षा। वर्षा में क्या होगा? प्रकोप होगा। ओके, एक एक दोष को क्लियर कर दीजिए कि कौन सी, तो कफ वाला बताया मैंने, फिर अब वात का बता रहा हूं मैं। तो ग्रीष्म ऋतु में ये संचय हुआ, वात का प्रकोप हुआ, फिर अग्न, आने वाली ऋतु कौन सी है? शरद। शरद में इसका प्रशम हुआ, मतलब ये शांत हो गया, आहार विहार चेंज हो गया। अब आते हैं हम पित्त दोष पे।
पित्त दोष के लक्षण क्या है? पित्तम सहिष्णुसम तीक्ष्णसम लघु विश्रम श्रम, मतलब पित्तम सहिष्णुसम तीक्ष्णसम, ये मतलब विसर्गंधी वाला पित्त। वर्षा ऋतु में चिपचिपा मौसम होता है, तो वर्षा ऋतु में ऐसा ही हार विहार होता है, तो वर्षा ऋतु में इसका संचय होता है। अब वर्षा ऋतु के बाद में कौन सी ऋतु है? शरद। शरद में इसका कौन सा हुआ? प्रकोप। अब हेमंत में जाके इसका समन होता है। अब आचार्यों ने क्या बोला कि जिस ऋतु में जिसका प्रकोप होता है, जैसे शरद में पित्त का प्रकोप होता है, वर्ष वर्षा में वात का प्रकोप होता है और वसंत में कफ का प्रकोप होता है, ये प्रकोप वाले। तो इनमें इनको शांत करने वाले द्रव, कि कफ को शांत करने वाले कौन से द्रव हैं? कटु, तिक्त, कसाय, इन रसों का सेवन करना चाहिए। वात को शांत करने वाले कौन से रस हैं? मधुर, अम्ल, लवण, उनमें भी मधुर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पित्त को समित करने वाले कौन कौन से हैं? शुरुआत मधुर और लास्ट के दो, कटु नहीं हो, तिक्त और कसाय। पित्त को सम, सामक करने वाले कौन कौन से हैं? शुरुआत के, शुरुआत का फर्स्ट मधुर और लास्ट के दो कसाय और तिक्त। ओके, आई होप आपको समझ में आया हो। एक एक दोष को इसको ऐसे मत समझिए, और ये आपको याद होना चाहिए कौन सी तारीख से, मतलब अलग अलग आचार्यों ने अलग अलग बताया अलग अलग बुक में, कोई चौबीस फरवरी चौबीस दिसंबर से बता रहा है, कोई इक्कीस दिसंबर से बता रहा है, लेकिन है मतलब बीस तारीख के बाद में। तो मोस्टली क्या है कि ये दस दिन का जो ऋतु संधि वाला टाइम उसको नेग्लेक्ट करके अपन जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ऐसे बताएं ना तो अच्छी बात है। तो मेरी ट्रिक्स है शिवजी वसे, शिवजी, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, इस तरीके से। तो शिवजी में क्या है, शिवजी पहले आ रहा है तो आदान काल की तीन, और वसे तो विसर्ग काल की वर्षा, शरद, हेमंत, ये इनके भारतीय महीने इस पीडीएफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक है। Thank you, I hope आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।